जापान तकनीकी के मामले में अग्रणी देश है। संसाधनों के लिहाज से काफी प्रगति कर चुके जापान में सब कुछ अच्छा है, लेकिन इस देश के गांव के गांव वीरान हो चुके हैं। जापान में बुजुर्गों की जनसंख्या ज्यादा होने की वजह से गांवों में रहने वाला कोई नहीं बचा। ऐसे में इस देश का एक गांव ऐसा है जहां इंसान कम और पुतले ज्यादा दिखाई देते हैं। इस गांव का नाम नागोरो गांव है। बताते हैं इस गांव में पिछले 18 साल में कोई भी बच्चा नहीं जन्मा। वजह है यहां युवाओं की जनसंख्या का करीब करीब खत्म हो जाना। जो गांव एक वक्त 300 लोगों से आबाद था, वहां आज सिर्फ पुतले ही पुतले दिखते हैं। ये पुतले यहां रहने वालों की तन्हाई दूर करने के लिए बनाए गए हैं। अब गांव पर बिजूका का राज। इस गांव के गली मोहल्ले से लेकर स्कूलों तक में बच्चों की जगह पुतले और गुड़िया बैठी हुई हैं। इन गुड़ियों को बनाने का काम किया है अयानो सुकिमी नाम की महिला ने। वे खुद भी नागोरो की रहने वाली हैं। सबसे पहले उन्होंने अपने पिता के कपड़े पहनाकर एक पुतला बनाया था। ये सिर्फ शौक के लिए था। गांव को गुड़ियों से भरने की पहले तो उनकी कोई योजना नहीं थी, लेकिन बाद में उन्होंने इस शौक के अपना मिशन बना लिया। अब गांव में इंसानों से ज्यादा तो पुतले और गुड़िया दिखाई देती हैं। जापानी भाषा में ऐसी आदमकद गुड़िया को बिजुका कहते हैं और नागोरो में अब बिजुका का ही राज चलता है। स्कूलों में बच्चों की जगह पुतले बैठे। जब ये गांव आबाद था तो यहाँ एक स्कूल भी था। जब बच्चे ही नहीं रह गए तो स्कूल भी बंद कर दिया गया। हालांकि लोगों को ये कमी न खले, इसके लिए यहाँ भी बच्चों की जगह पुतले और गुड़िया बिठाई गई हैं। टीचर की जगह पर भी बिजुका मौजूद है जो उन्हें पढ़ाती हुई दिखती हैं। German film maker Fritz Schumann ने साल 2014 में इस गांव को लेकर एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई थी। इसी के बाद इसे गुड़ियों और पुतलों का गांव कहा जाने लगा। अब लोग अक्टूबर के पहले रविवार को यहां खास पुतलों का त्योहार देखने आते हैं। वीडियो देखने के लिए हाथ जोड़कर धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।